शरिणी सुद्धी व्यविचार नो त्याग इंसानो त्याग आसत्य नो त्याग शरिणी सुद्धी कर्ष। व्यविचार नो त्याग शरिणी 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 व्यविचार नो त्याग शरिण गोंगाटकरी ने बराडापाडी ने बोल्वू ते वाणी नो दोश्चे, अशुद्ध शब्दो गाली वगेरे मिस्रण ये तीजो वाणी नो दोश्चे, जुटकपट सहीत बोल्वूं ये वाणी नो चोथो दोश्चे, कोईषी ने चुब्भैते वी वाणी बोल्व इवाणी नो पांच मोंदोर Спें, एम पांच गुण वाणी ना थेुए, हितकारी बोलू एवाणी नो सद गुण थे तपस्या थे, तुमारी वाणी प्रभावशारी थेज़े, तमें हितकारी बोलता था। बापुनिवानी केभी प्रभाव साहिएएं, अगने हैं। अगने सब्सक्रावाणी को बापु से अगने है। अगने सबस्टेक्नाी को बाट से केभी यहामाजक आखाकेक को webinar, अगने सबस्टेक्या का उंखेये हैं। तो जे हित करवानी बोले छे निवानी प्रभावशानी जे थुडु बोले, सार गर्भित बोले, ती जुचे के शांत रहावनो अभ्यास करे. चोथु, मध्धुर बोले औने पांच मुँ प्रिय बोले, ए पांच गुन तमारी वानी में आवे, तो तमारी वानी जादु असर करशे, परिकाई जुचे, प्रिया, मिठियने मध्धुर, शांत, थोडु बोलु, सार गर्भित अने हित कर. कि वानी, थोडुम कर. प्रिकाई हित कर बोल्वानू, सार गर्भित बोल्वानू, और शांत्रे वानू अभ्यास कर वानू, चोथी वात, मिठुने मधुर बोल्वानू, तो पांच मिपाट प्रिय भोल्वानू. आतलु तो तमें करी शकूं। और भग्वान माए Satgauna ता, बग्वान प्रिय बोलता ता, शांत रहता, मधुर बोलता, हितकर बोलता, स्री रामचंद्र, स्री क्रश्न, शुक्देवजी माहाराद, बीजापन महापुरुषु, सत्य अनुस्या, गार्गी बीजापन, तम्हें पने विर्ते करिशको जो. वानि ऐसी बोलिये, जो मन्वा सीतल होय, आवरन को सीतल करे, आप वहुं सीतल होये।